The task barbie में आप सभी का स्वागत है। ये दोनों लड़कियां दिन भर सोती रहती हैं, इतनी बड़ी हो गई, इन्हें तो सुबह ही उठ जाना चाहिए। चलकर दोनों को जगाती हूँ। झाड़ू तो लग गया, बस गेहूं बनाना है। इन दोनों को उठाकर गेहूं बनाती हूँ। अरे तुम दोनों दिन भर सोती ही रहोगी या उठोगी भी?
दादी हम दोनों तो कब के उठे हुए हैं।
ये कैसा उठना हुआ कि बिस्तर पर ही पड़े रहो।
ठीक है दादी, बिस्तर से निकल रहे हैं, ठंड ज़्यादा लग रही थी इसलिए हम दोनों बिस्तर में ही थे।
अच्छा अब बाहर आओ, मेरी कुछ मदद करो। तेरी मम्मी तो बबुआ को लेकर डॉक्टर के पास गई है, घर में आटा खत्म हो गया है।
तो
तो गेहूं धोकर सुखाने होंगी।
दादी मुझे तो ये सब नहीं आता।
गेहूं धोने में क्या है, तुम दोनों अंदर से गेहूं लाकर मुझे दे दो, मैं धो दूंगी।
ठीक है दादी। चलो Neelima, आज देखेंगे दादी गेहूं कैसे धोती है।
Neelu Neelima, सामने वाले कमरे में गेहूं रखा है, जाकर ले आओ जल्दी से।
ठीक है दादी, अभी हम गए और अभी लाए।
दोनों कमरे में से गेहूं लेने चले जाते हैं।
Neelu, गेहूं धोना जरूरी होता है क्या? हाँ। इसी कमरे में गेहूं रखा है ना? हाँ हाँ, इसी कमरे में रखा है।
दोनों गेहूं लेकर Dhaniya के पास चले जाते हैं।
दादी ये लो गेहूं, मैं गेहूं लेकर आ गई।
रुको जरा, मैं देखूं कहीं गेहूं में धूल मिट्टी तो नहीं है। अरे गेहूं में तो धूल मिट्टी है, पहले गेहूं को साफ करना होगा फिर धो दूंगी। रुको मैं अंदर से सूप लेकर आती हूँ। बहू वाले कमरे में रखा था सूप, पता नहीं है भी या नहीं, चलो देख लेती हूँ। शुक्र है इसी कमरे में मिल गया, नहीं तो इसे मैं ढूंढती ही रहती। बेटी जरा किचन से चटाई लेकर आओ।
ठीक है दादी, अभी लाई। लगता है चटाई पर गेहूं साफ करेंगी दादी।
Neelu किचन में से चटाई ले आती है। Neelu इसे अच्छे से बिछाना, इसी पर गेहूं बनाएंगे।
ठीक है दादी, अच्छे से बिछा दूंगी।
Neelu Neelima, अब इस गेहूं को चटाई पर पलट दो।
ये लो दादी, मैंने अकेले ही पलट दिया सारा गेहूं इस चटाई पर।
ये देखो बेटी, इस तरीके से गेहूं से कंकड़ निकाला जाता है। ऐसे करने से सारे कंकड़ निकल जाएंगे।
दादी आप गेहूं साफ करो, तब तक हम दोनों ब्रश कर लेते हैं।
इतना बोल दोनों बाथरूम की तरफ चली जाती हैं।
आज तो संडे है, आज कॉलेज की छुट्टी है। हाँ सही कह रही है तू।
गेहूं में कुछ ज्यादा ही कंकड़ है, पता नहीं इस बार इतने कंकड़ कैसे रह गए। जल्दी जल्दी साफ कर देती हूँ, फिर धोकर सुखा दूंगी। इन दोनों बहनों को कोई काम बताओ तो ये दोनों बहनें बहाना मारकर भाग जाती हैं।
Neelima ब्रश तो कर लिया, चल दादी अकेले काम कर रही है, चल हम भी करवा देते हैं। दादी गेहूं साफ हो गए हो तो चलो धो देते हैं।
हाँ हो गए सारे गेहूं साफ, चलो सारा गेहूं लेकर खेत की तरफ चलते हैं। गेहूं खेत की तरफ ही धो देंगे, ताकि अगर एक दो दाने नीचे गिर भी गए तो वहाँ गेहूं उग जाएंगे। Neelu जल्दी से सारा गेहूं डोलची में भर दो।
ठीक है दादी। दादी अच्छी तरीके से साफ नहीं हुआ, अब इसमें मिट्टी लगी है।
हाँ बेटा, इसीलिए तो धोना है। Neelu सारा गेहूं जल्दी से डोलची में भर देती है।
दादी सारा गेहूं भर दिया मैंने, चलो अब चलते हैं।
फिर ये लोग सारा गेहूं लेकर घर के पीछे आ जाते हैं। Neelima जल्दी से बाल्टी में पानी ले आओ।
ठीक है दादी।
Neelima पानी लेने चली जाती है और जल्दी से पानी लेकर आ जाती है। बेटी ये बाल्टी का सारा पानी इस डोलची में डाल दो, डोलची में ही गेहूं धोएंगे। Neelima गेहूं वाले बर्तन में सारा पानी डाल देती है। बेटी देखो, इस तरीके से गेहूं को हाथ से मल मल के धोया जाता है। इसी तरीके से हम पानी में दो तीन बार धोएंगे और हमारा गेहूं साफ हो जाएगा। Neelu Neelima, अब ये धुल चुका है, अब इसका पानी हम बाहर गिरा देंगे। Dhaniya डोलची का सारा पानी गिरा देती है। थोड़ी ही देर में सारा गेहूं धुल जाता है। चलो अब चलकर छत पर गेहूं सुखा देते हैं। Dhaniya बाल्टी लेकर ऊपर चढ़ने लगती है, तभी उसका पैर फिसल जाता है और वो गिर जाती है, सारा गेहूं गिर जाता है। हे भगवान, ये तो सारा गेहूं गिर गया।
दादी दादी दादी, आपको चोट तो नहीं लगी?
नहीं, लेकिन सारा गेहूं गिर गया, फिर से धोना होगा।
कोई नहीं दादी, फिर से हम पानी ले आते हैं, आप फिर से धो देना। हे भगवान, किए कराए पर पानी फिर गया, शुक्र है दादी को चोट नहीं आई।
Neelu पानी लेने चली जाती है। जब तक Neelu पानी लेने गई है तब तक मैं सारा गेहूं उठा देती हूँ। Dhaniya जल्दी जल्दी सारा गेहूं उठा देती है।
ये लो दादी, मैं पानी लेकर आ गई।
Dhaniya गेहूं में पानी डालकर दोबारा जल्दी से धो देती है। खामखा दोबारा मेहनत करनी पड़ रही है, शुक्र है मुझे चोट नहीं लगी। नीचे भी तो धूप आ रही है, खाट पर ही गेहूं सुखा देती हूँ। मैं खामखा छत पर जा रही थी।
हाँ दादी, आप सही कह रही हो।
फिर ये तीनों आंगन में गेहूं सुखाने चले जाते हैं। Dhaniya जल्दी जल्दी गेहूं सुखाने के लिए खाट पर फैला देती है। देख लिया ना तुम दोनों ने गेहूं कैसे धोते हैं और कैसे सुखाते हैं।
हाँ दादी।
फिर शादी के बाद अपने ससुराल में ऐसे ही धोकर सुखाना। ये सुनते ही दोनों हंसने लगते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thanks for watching this video. Bye bye.